नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सत्यम गुरु और आप देख रहे हैं ऑटोमोबाइल गुरुजी चैनल। तो आज हमारे साथ है एक्टिवा सिक्स जी। तो आज हम देखेंगे कि इसमें कौन कौन से फीचर्स ऐड किए गए हैं और इसमें क्या क्या बदलाव हमें देखने के लिए मिलेंगे। तो देखने के लिए बने रहिए मेरे साथ। अगर हम इसके फ्रंट लुक की बात कर लें तो मैं आपको बता दूं यहाँ पर इसका सारी कुछ चीज़ें जो हैं वो आपको चेंज देखने के लिए मिलेंगे। अगर आप इसको दूर से देखते हैं तो आपको ऐसा ही लगेगा कि ये पुराना जो फाइव जी मॉडल आता था सेम उसी की तरह दिखती है। बट मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि इसमें काफ़ी कुछ चीज़ें चेंजेस आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। अगर मैं आपको यहाँ पर फ्रंट पर बताऊँ तो इसकी जो हेडलाइट है वो आपको L E D type headlight देखने के लिए मिल जाएगी। साथ ही में आपको दोनों तरफ बल्ब टाइप आपको इंडिकेटर्स देखने के लिए मिल जाएंगे। अगर हम यहाँ पर फ्रंट में आपको बात करूँ तो यहाँ पर जो आपको इसकी नोज़ दिख रही होगी, तो एक्टिवा फाइव जी में जो आपको नोज़ दिखती थी ये उससे थोड़ी सी चेंज है। अगर मैं आपको यहाँ पे बताऊँ तो इसमें आपको जो क्रोम की फिनिश दिख रही है ये भी आपकी चेंज कर दी गई है। और अगर मैं आपको यहाँ पर ये प्लास्टिक का जो एक छोटा सा पैनल लगाया हुआ है ये अगर आपको बताऊँ मैं तो ये भी आपको पुरानी वाली एक्टिवा से चेंज देखने के लिए मिल जाएगा। अगर मैं आपको यहाँ पर इसके बॉडी मटेरियल की बात करूँ तो यहाँ पर आपको आ, लोहे का देखने के लिए मिल जाएगा, बट इसकी जो नोज़ है वो आपको यहाँ पर प्लास्टिक की देखने के लिए मिल जाती है। और सबसे बड़े अगर हम बदलाव की बात करें तो हमेशा सारे ही एक्टिवा यूज़र्स को एक चीज़ की बहुत ही दिक्कत होती थी कि इसमें आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने के लिए नहीं मिलता था, बट अभी आपको इसमें टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने के लिए मिल जाएगा। और कॉम्बी ब्रेक जो है वो आपको होंडा की सारी गाड़ियों में देखने के लिए मिल जाता है। मगर यहाँ पर एक चीज़ और जो कि चेंज हुई है, इसमें आपको अब पहले टेन इंचेस का टायर देखने के लिए मिल जाता था, बट अब क्या होता है यहाँ पर एक्टिवा में आपको फ्रंट में ट्वेल्व इंचेस का टायर देखने के लिए मिल जाएगा। और अगर हम साइड व्यू की बात करें तो आपको यहाँ पर साइड में भी पूरा चेंजेस देखने के लिए मिल जाएंगे। यहाँ पर पहले आपको अलग तरीके के थोड़े से एयर बैंड देखने के लिए मिलते थे, बट यहाँ पर अब आपको एक छोटा सा ही एयर बैंड देखने के लिए मिलेगा और साइड से भी इसका पूरा पैनल चेंज आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और अगर हम इसके साइलेंसर की बात कर लें तो यहाँ पर भी आपको पूरा अलग तरीके का साइलेंसर देखने के लिए मिल जाएगा। और यहाँ पर इसका जो मैं आपको बता दूं कि इसमें इस तरफ अंदर पे आपको कैथेलेटिक कन्वर्टर देखने के लिए मिलेगा, जो कि बी एस सिक्स सारी गाड़ियों में कॉमन है। अगर हम इसके रियर प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पे भी आपको काफ़ी सारा चेंजेस देखने के लिए मिल जाएगा। और सबसे बड़ा इसमें जो चेंज किया गया है कि आपको अगर आप फाइव जी में अगर हम बात करें तो इसको अगर आपको फ्यूल डलवाना होता था तो आपको पहले सीट खोलनी पड़ती थी और सीट खोलने के बाद आपको उसमें फ्यूल डलवाना पड़ता था। बट यहाँ पर आपको अब क्या किया गया है कि सिक्स जी वाले मॉडल में आपको ये पैनल यहाँ से खुल जाता है और डायरेक्ट आपका फ्यूल डल जाता है। मैं आपको एक बार आ, करके बता देता हूँ।
आपको इसको फ्यूल एंड सीट पर लाना है और यहाँ पर इस तरफ आपको देख रहा होगा कि इस बटन में आपको ऊपर फ्यूल का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। तो आप जैसे ही यहाँ पर फ्यूल का ऑप्शन दबाएंगे तो यहाँ पर ये खुल जाता है। और मैं आपको बता दूं कि ये यहाँ से खुल जाता है और साथ ही साथ आप इसमें फ्यूल डलवा सकते हैं। कि जो टेल लाइट वगैरह, इंडिकेटर्स वगैरह, ये भी आपको रीडिज़ाइन देखने के लिए मिल जाते हैं। साइड व्यू में आपको activa 6G की बैजिंग देखने के लिए मिल जाती है और साथ ही साथ आपको यहाँ पर H E T B S six की बैजिंग भी देखने के लिए मिल जाएगी। और मैं इसके ओवरऑल लुक की बात करूँ तो आपको मैं बता दूँ ये देखने में तो एक्टिवा फाइव जी जैसी ही लगती है, बट यहाँ पर इसमें काफ़ी सारे चेंजेस हैं जिससे कि ये और भी ज़्यादा खूबसूरत देखने के लिए लगने लगी है। अगर मैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करूँ तो यहाँ पर आपको स्पीडोमीटर देखने के लिए मिल जाएगा, टेकोमीटर देखने के लिए मिल जाएगा, फ्यूल मीटर देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पर इसको आपको हाई बीम का सिंबल दिया गया है, ये आपको इंडिकेटर्स के सिंबल देखने के लिए मिल जाएगा, ये आपको इंजन का सिंबल देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पर इसका जो मीटर है वो भी पूरी तरीके से उन्होंने चेंज कर दिया गया है। यहाँ पर आपको होंडा की बैजिंग देखने के लिए मिल जाती है। और अगर मैं स्विचेस की बात करूँ तो ये भी आ, मतलब पहले से चेंज कर दिए गए हैं, बट इनकी मतलब क्वालिटी जो है वो थोड़ी सी अच्छी कर दी गई है। और यहाँ पर आपको हाई बीम, लो बीम का और साथ ही साथ पास का स्विच देखने के लिए मिल जाएगा, टर्न इंडिकेटर्स देखने के लिए मिल जाएंगे, यहाँ पर आपको हॉर्न का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। और अगर मैं इस तरफ बात करूँ तो इस तरफ इसमें थोड़ा सा चेंजेस देखने के लिए आपको मिलेगा। इलेक्ट्रिक स्टार्ट का ऑप्शन देखने के लिए मिलता था, बट यहाँ पर होंडा वालों ने चेंज करके आपको मैं बता दूं कि यहाँ पर आ, किल स्विच का ऑप्शन भी दिया है और साथ ही साथ इससे ही आपकी इलेक्ट्रिक स्टार्ट का ऑप्शन दे दिया है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन और बढ़ गया है। यहाँ पर पहले सीट अकेले का ऑप्शन आता था तो साथ साथ में इसका फ्यूल का ऑप्शन भी आ गया था। अगर आप इसको सीट और फ्यूल पे अगर की को घुमाते हैं तो यहाँ पर आप ऊपर की तरफ अगर दबाएंगे तो फ्यूल खुल जाएगा आपका, और नीचे सीट की तरफ दबाएंगे तो आपकी सीट खुल जाएगी। और यहाँ पर मैंने दोनों ही चीज़ें खोल के दे आ, बता देता हूँ मैं आपको। ये फ्यूल का तो आपको खुल गया, ये आपने देख लिया। और साथ ही साथ अगर हम इसके बूट स्पेस की बात करें, आपको काफ़ी अच्छा बूट स्पेस देखने के लिए मिल जाएगा। फ्यूल इसमें एक चीज़ और चेंजेस आपको देखने के लिए मिल जाएगा कि पहले आपको जो बैटरी आती थी इसकी, वो आपको यहाँ पर फ्रंट के पैनल के नीचे आपको देखने के लिए मिलती थी, बट इस बार क्या हुआ कि होंडा वालों ने आपको यहाँ पर बैटरी का कंपार्टमेंट यहाँ पर कर दिया है। इस ये बॉक्स के नीचे आपको बैटरी देखने के लिए मिल जाएगी। और ये जो टेलीस्कोपिक वाला जो चेंज आपको देखने के लिए मिल रहा है, ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल आपको देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि जितने भी एक्टिवा के यूजर्स होते थे उन सबका एक ही कहना होता था कि इसके हैंडल में आपको काफ़ी सारे दचर्रे टाइप देखने के लिए मिलते थे, जर्क देखने के लिए मिलता था। तो ये सारी चीज़ें ये टेलीस्कोपिक सस्पेंशन आने के बाद ये सारी चीज़ें यहाँ पर ख़त्म हो जाएंगी। अगर मैं इसके इंजन की बात कर लूँ तो यहाँ पर आपको seven point seven P S का पावर देखने के लिए मिल जाएगा। और अगर मैं टॉर्क की बात करूँ तो आपको एट पॉइंट सेवन का eight point seven newton metre का टॉर्क देखने के लिए मिल जाएगा, जो भी काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पर आपको इसका इंजन एक सौ दस सी सी का देखने के लिए मिलता है।
अगर मैं इसके माइलेज की बात कर लूँ तो मैं आपको बता दूँ कि ये आपको लगभग लगभग पचास से साठ का एवरेज दे देगी। सिटी और हाईवे पर दोनों को मिलाकर कभी आपको पचास, पचपन, साठ इस तरीके से ये आपको एवरेज दे देगी।
अगर आपको इस गाड़ी से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो फिर मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।